मंदिर में अगर दिया लगाने जा रहे हो, बाती लगाई है आपने मंदिर के अंदर, तो कुछ दिर बेठी है, कुछ दिर इस्मर्ण करी है, हमारे यहां तो यहां तक कहा गया है कि किसी मुर्दे को अगर जलाया भी जाता है, तो कपाल किरिया तक रुकना पड़ता है कि थोड़ा रुकिये कोई पीछे से आकर कुछ करना जा दीप जलाएं थोड़ी दिर रुकिये और दीप का भी निया में मारा दीप का भी निया में दीए में जो फूल बत्ती लगती है गोल बत्ती लगती है गोल वाली, ये बत्ती हमेशा कोई विश्णु बगवान की पूजन कर रहे हो, शिवजी की पूजन कर रहे हो, कोई अन्य देवता का अगर अगर आप इस्मरन कर रहे हो, तो गोल बत्ती लगाई जाती है, बगवान के मंदिर में पूजन कर रहे हो, तो गोल बत्ती लगाई लंबी बत्ती, लंबी वाली जो बत्ती होती है लच्मी की पूजन में, देवी पूजन में, जितनी भी माताओं की आप पूजन करोगे, जितनी भी देवियों का आप इस्मरन करोगे, उसमें लंबी बत्ती का प्रमान है, पित्रों की पूजन में लंबी बत्ती का प्रमान है पित्रों को कभी गोल बत्ती नहीं लगती आप मटके के पास में, परिंडे के पास में जल के पात्र के पास में कोई भी अगर दिया लगाएंगे तो महां गोल बत्ती रखकर लगाएंगे तो घर में लच्मी नहीं टिकेगी कई लोग करते हैं कि परिंडे के पास मटके के पास में पानी के स्त्रोत के पास में जहां जल भरते हैं हंडा रखते हैं तंकी रखते हैं वहां पर मटके के पास बत्ती लगाओ दिया लगाओ पितर सांत रहेंगे तो पितरों को सांत करो मना नहीं है पर दिया लगाने का निय में कि पित्रों को अगर आप दिया लगा रही हो मटके के पास परिंडे के पास या अमवस्या के दिन पित्रों के लिए अगर दीप लगा रही हो तो गोल बत्ती अगर लगाओगी तो कारिक कभी सफल नहीं होगा, धन आएगा, जाएगा, टिकेगा नहीं, इसलिए पित्रों के लिए अगर दिया लगाना है, पूरवजों के लिए दिया लगाना है, पित्रों के लिए अगर दीप लगाना है, तो लंबी बत्ती लगाएगा, लंबी बत्ती, मारत, लंबी बत्ती का प्रमान हमर आपके जीवन में बहुत ज़्यादा लच्छनी से तकलीप है कश्ट बहुत ज़्यादा है या इसलिए सायद कहा जाता है कि भगवान को सर्वस्रेष्ट कौन सा चंदन अच्छा लगता है आपको पहले भी कथा में का आगरा की कथा गर किसने सुनी होगी तो उसमें बढ़न किया भगवान को सर्वस्रेष्ट चंदन कौन सा भगवान को सर्वस्रेष्ट चंदन कौन सा प्रिय है वो कौन सा चंदन है जो भगवान विश्णू को लगाएं राम को लगाएं कृष्ण को लगाएं वो कौन सा चंदन है जो श्री हरी को लगाया जाए तो जीते जी भगवान विश्णु एक बार गले लगाते है उसको कते हरी चंदन कौन सा चंदन है हरी चंदन हरी चंदन बजार में नहीं मिलेगा हरी चंदन आपको बनाना पड़ेगा काईसे बनाना है पत्थर पर घिसा जाए और घिस कर उसमें थोड़ा सा कुंकू रोली डाल कर तैयार करकर जो भगवान विश्णू के मस्तक पर कृष्ण राम के मस्तक पर लगा देते हैं और उसकी एक बिंदी अपने हिर्दय पर लगा लेते हैं जीते जी भगवान एक बार उसको गले लगाते ही है हरी चंदन प्रियतार जैसे शिव महा पुरान में रुद्र चंदन का भाव है शिव महा पुरान में रुद्र चंदन का प्रमान दिया जाता है अगर आपने लिंग पुरान पढ़ियो तो उसका पांच्वा इसक हम दा भश्र पड़िए गा मारत है और श्यल्ऄ महापुरान अगर पड़ रह ला हुआ तो उसका कुमार एक हंड पड़िएगा जिसमें रुदर्चंदन का प्रमाने रुद्र रुद्र चंदन का प्रमान का इसा, तो महराज कहा, चंदन घिसकर, पीला चंदन घिसकर, उस चंदन को तीन मुखी रुद्राक्षे पर लपेट लिया जाता, तीन मुखी रुद्राक्षे पर उस चंदन को लपेटा जाता, लपेट होगे, उसके बाद उसको इसको गोल एक दम चिकना ठीक है एक दम चिकना हो जा और उस चंदन को आप शिवरात्री के दिन और कोई से भी महिने की शिवरात्री किसी भी महिने की हो सब फलदाई होती है अगर आप पंचांग में देखेंगे तो शिवरात्री लिखी हुए आती है हर महिने शिवरात्री पढ़ती है किसी भी महिने की शिवरात्री पर रुद्र चंदन अर्थात जो चंदन का आपने तीन मुखी रुद्राक्ष में लेपन करा है उसका गोला बनाया है वो चंदन अच्छा मोटा मोटा कर लेना अच्छा बढ़िया है ऐसा नहीं कि थोड़ा बोती लगा पूरा रुद्राक्ष दिखना नहीं चीए पूरा लपेट कर उसको संकर के शिवलिंग पर लिजाकर रग दीजिए और फिर धीरे-धीरे संकर भगवान कबर जल अभिष्यक करना प्रार म कर दीजिए वो चंदन पूरा धीरे-धीरे शंकर के शिवलिंग पर डलना चाहिए शंकर के मूल मंतर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाब करिए यह कहलाता है रुद्र चंदन इस चंदन के अभिशेक से महराज जो काम नहीं होता आप करकर उस कारे को प्राप्ट कर सकते हो शिद्ध कर सकते हो हरी चंदन रुद्र चंदन यह वो चंदन है जो जीवन का सुख प्रदान करने वाले हर्तत्व देन मंगल है राहू है के तु है दशा बेकार चल रही है लच्चमी नहीं आ रही कष्ट भूत है फेक्रियां नहीं चल रही कहीं मत जाओ मेरे शिव की शरण में जाकर एक बार शिव महा पुरान को पूरी सुनो शास्त्र के हटकर कुछ नहीं बोलेंगे जो शास्त्र संबत है इसकंद पुरान में, विश्नु पुरान में नरवदा पुरान में, लिंग पुरान में शिव महा पुरान में भविष्य पुरान में जितनी जितनी बातें लिखी होती है उसको चाट-चाट कर लेकर आते हैं आपको बता देते हैं कि आप ये कर लो उससे फायदा मिल जाएगा कोई जोतीशी नहीं कोई कुछ नहीं बसके बल भजन करो शंकर का अनुमोधन करो और विश्वास रखो शंक वो देगा सम्रद्धी वो देगा जिसके घर में बहु रिद्धि सिद्धी हो जिसके घर में अमोध और प्रमोध पोते हो जिसके घर में शुब और लाब दरवाजे पर बेटे बनकर विराजमान होते हो जिसके घर में स्वयम अखंड सोभाग के देने वाली पारवती हो ज जब सब कुछ उसके पास में है, कुबेर का खजाना वो चोर को दे देता है, जब सर्वस्वता उसके पास है, तो आप इदा उड़र डोलते क्यों हो, क्यों डोलो, उस पर विश्वास रखो, वो शंभो, वो शंकर, वो तरकाल दर्शी, वो केलाशी, वो अविनाशी, सुख आनन देगा, आनन देगा, पाने का तरीका, केवल उसको रिजहाओ, जो मंदिर आप से दूर हो, जिस मंदिर में कोई नहीं जाता है, जिस मंदिर में कोई दिया तक नहीं लगाता है, उस मंदिर में तुम जाओ, और उस मंदिर में एक दिन जाकर, प्रकाश करकर आना, एक पत्ति पेड़ पोधे की पास में तोड़के चड़ायाना दो चार बार कर कर देखना कितना शांती कितना धीरच कितना अनंद कितनी सम्र्धि कितनी लचमी मिलती है तुम करोगे तुमारा पेड भराएगा हम करेंगे हमारा पेट भराएगा स्वयम करिए ब्रह्म लोग के देवता ब्रह्मा है बेकुंत के देवता भगवान विश्णु है और मर्तियू लोग का अगर कोई देव है तो वो महा देव है केवल शंकर केवल शिव मर्तियू लोग का दे अब एक विचार करो तुम्हारे घर में अगर थोड़ी सी तकलीफ आई तो सबसे पहले अमेरिका में लड़का रेरा वो आएगा क्या पूना में बच्चे रेरा है वो आएंगे क्या इंदोर में बेटी रेरा ही वो आएगी क्या ओजेन में कोई रेरा है वो आएगा क्या सबसे पहले वो आएगा जो तुमारे घर के पास होगा या घर के तरीब में होगा बिल्कुल लगा हुआ होगा या घण में होगा अब आप कहा रहते हो जितने लोग कथा सुन रहे हैं सही बताना कहा रहते हो परत्वी पर मरत्यू लोक में रहते हो और पुकार किसको रहे हो ब्रह्म लोक में पुकार किसको रहे हो बेकुंठ लोक में पुकार किसको रहे हो इंद्र लोक में और जो घर के घर में रह रहा है जो तुमारे पास में रहा है जो मरत्य लोक में रह रहा है उसको तो बुलाई दी रहा है कई लोग काते हैं, नती लोग, कई लोगों किया दाते, पडोसन को तो खुब चाय पिलाएंगे, पडोसन की काकी के तो खुब माँ पड़ेंगे, पडोसन को तो चाय भी पिलाएंगे, इतना गुंगट रही नहीं, दोग भी लगाएंगे, पडोसन को तो खुब प्रणाम कर पढ़ो उसकी काकी केने मौसी केने